हाँ जी नमस्कार फ्रेंड्स, सुथार एजुकेटर के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। मेरा नाम है विक्रम सुथार। तो चलिए, बहुत सारे लोगों का सवाल है कि एडमिट कार्ड आएंगे या नहीं आएंगे। देखो, उन्होंने कोई भी टाइम जो है वो मेंशन नहीं किया है, तो हो सकता है कि आज टाइम के बारे में भी आ जाए कोई ना कोई नोटिस। अगर एडमिट कार्ड नहीं आते हैं तो आपको पुराना एडमिट कार्ड लेके जाना है, अगर वो भी नहीं है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, आप सिंपली जा सकते हो। चाहे कुछ भी नहीं है, आप जो ऑफलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए ज़रूर जाएं, वहाँ पे जाकर आपको कोई ना कोई सोल्यूशन जो है वो मिल जाएगा। ठीक है, तो जो बड़ा सवाल था उसका आंसर तो मैंने आपको दे दिया कि एडमिट कार्ड आएंगे या नहीं आएंगे। कुछ देर और वेट कर लेते हैं, उसके बाद अगर जिन्होंने आज जाना है, मान लो आज इकतीस है, कल एक को जिनका है तो वो आज जाएँ अपना, और कल ऑफिस टाइम पर, ऑफिस टाइम यानी कि एग्जैक्ट नौ बजे आप पंचकुला सेक्टर फाइव के अंदर पहुंच जाएं। वहाँ पर नोटिस वगैरह लगे होंगे, जिस हिसाब से ही उन्होंने जो कार्यक्रम स्थापित कर रखा होगा आपको पूरी की पूरी जानकारी वहाँ पर मिल जाएगी। और टेंशन फ्री होके जाएं, वहाँ पे ज़्यादा टाइम आपको नहीं लगने वाला है, दस पंद्रह मिनट में आपको फ्री कर देंगे और आप आसानी से अपने घर आ सकते हैं। चलिए, तो एक बात देखिए, ये बहुत बड़ा मुद्दा बन गया है आजकल सीटर, ठीक है। तो इसमें जो चेयरमैन है उन्होंने सत्तानवे संदिग्ध जो है अभ्यर्थी उसको एसआईटी को रिपोर्ट सौंप दी है और ये पूरी जानकारी अभी भी नहीं दे रहे हैं। ठीक है, देखिए एक बार बहुत बार पूछने के बाद भी जो वो बोर्ड है वो इनको एसआईटी को पूरी जानकारी नहीं दे रहा है, ऐसा इन्होंने कुछ लिखा है। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ भी ये बहुत सारे लोग alm के अंदर भी मौजूद हैं और alm के अंदर भी बायोमेट्रिक और क्रॉस वेरिफिकेशन बहुत ज़्यादा नेसेसरी हो गया है, जिस तरह की इन्होंने ये घटनाएं कर रखी है। इतने पेपर लीक, मतलब पहले पाँच साल में ऐसा क्यों नहीं हुआ? अगर हुआ तो उनकी भी जान मतलब होनी चाहिए पूरी की पूरी जांच। अभी इस तरह का जो है वो क्यों हो रहा है? एक दिन में चार शिफ्टों में होगा नाप तोल। ये मतलब जो बाईस सौ कैंडिडेट थे जिन्होंने केस लगाया था भी हमारा इन्होंने जो फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट है वो गलत कर दिया है, हाइट जो उनकी कम या ज़्यादा कर दी गई है, उन दोबारा उनको दोबारा बुलाया गया है और उनको दूसरा मौका दिया गया है। क्या खा के सोते हैं भैया, नशा करके सोते हैं क्या कोई? मतलब हाइट में भी विवाद, हर तरह की तरीके में विवाद, हर तरह की कोशिश की जा रही है भर्ती को आगे खींचने की, हर तरह की कोशिश कि चुनाव के नज़दीक जाके इनको भर्ती पूरी करेंगे, और वो भी पूरी करेंगे या नहीं करेंगे, या पंजाब की तरह बस लटका के छोड़ देंगे। यहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो गया आप सभी का, पटवारी का पंजाब में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो चुका है, एक्साइज का हो चुका है, पर ज्वाइनिंग एक को भी नहीं दी। थर्टी थ्री भर्तियाँ थी, एक को भी ज्वाइनिंग नहीं दी। अगर वहाँ पर ज्वाइनिंग दे दी तो alm वालों को काफ़ी फ़ायदा हो जाता, बहुत सारे लोग वहाँ पर लग जाते।
पर चलो भाई क्या कर सकते हैं, हर जगह सरकार ने यही रणनीति बना रखी है भी सरकारी नौकरी देनी नहीं है, सब खत्म करो, ठीक है। चलिए आप एक और देख लीजिए जिसके बारे में मेन मुद्दे पे हमें बात करनी है, वो ये है। अब कुछ विद्यार्थियों ने जो ये लिया था परसेंटाइल मेथड में संशोधित के लिए, इन्होंने जो बोर्ड है इससे परमिशन मांगी थी, वो धरना दे रहे हैं, ठीक है। इन्होंने पहले तो धरने के लिए परमिशन जो है वो ग्रांट कर दी थी, बाद में उनको क्या कर दिया इन्होंने, कैंसिल कर दिया था। तो अभी बहुत सारे स्टूडेंट वहाँ पर पहुँचे हुए हैं। तो इस धरने से क्या alm की भर्ती प्रभावित हो सकती है? देखो, इस धरने से कोई alm की जो भर्ती है वो प्रभावित नहीं होगी, पर बोर्ड अगर चाहेगा भी हमें लेट करनी है तो वो करता रहेगा, कुछ ना कुछ बहाने उसको मिलते रहते हैं, वो हमेशा कोई ना कोई बहाने जो है वो तलाशता रहता है। कुछ और देख लीजिए, ये रीट की भर्तियों का मामला है। एक साल में सात परीक्षा, सभी में नकल, पेपर लीक और डमी अभ्यर्थी पकड़े। सिर्फ जेईएन भर्ती की पेपर लीक का माना, मतलब जेई की जो भर्ती है उसी का माना, ये जेई भर्ती होगी, नीट होगी, एसआई होगी, कृषि पर्यवेक्षक होगी, फिर रीट, फिर पटवार भर्ती, फिर वीडियो। ये राजस्थान का है। हर जगह, हर जगह ये फैला हुआ है, हर जगह। पता नहीं सरकार के पास कोई रणनीति नहीं है, या सरकार खुद करवाती है, या सरकार के पास कोई है ही नहीं भी कैसे हम इसको रोकेंगे, या वो चाहती नहीं है भी ये रुके। अब देखो, मैं एक बात तो ये कंसीडर करके चल रहा हूँ भी जो नॉर्मल व्यक्ति होता है उसके बस की बात नहीं है इस तरह का पेपर लीक करवाना, क्योंकि उसे बहुत सारे डर होते हैं। तो कोई ना कोई ऐसा आदमी उसके अंदर सम्मिलित होता है, या तो वो कुछ भी नहीं है उसके पास खोने के लिए, तो वो ये सोचता है कोई बात नहीं, यही ठीक है, अगर हाथ लग गए तो बल्ले बल्ले, नहीं तो कुछ पल्ले तो है ही नहीं, ठीक है। इन्होंने कुछ नकल वाले जूतों का इस्तेमाल किया था, माइक्रोफोन का इस्तेमाल किया है, ब्लूटूथ वाली बनियान का इस्तेमाल किया है, ब्लूटूथ वाली बनियान, ब्लूटूथ वाले मास्क, नकल की चप्पल, बहुत सारी चीज़ें, मतलब बिल्कुल एडवांस तरीके से नकल करवाई जा रही है हर जगह पे ऑफलाइन के अंदर। और ऑनलाइन के अंदर वो फिर जो अपने कंप्यूटर है उनको हैक करने के जो मामले हैं वो बहुत सारे सामने आ रहे हैं। पंजाब के अंदर एसआई की भर्ती इसने आते ही कैंसिल कर दी थी हमारे चन्नी ने, सिर्फ ये कह के भी इन्होंने मतलब धांधली करवाई है। अब पता नहीं धांधली कैप्टन सरकार ने करवाई है, इस सरकार ने करवाई है, हर जगह यही चल रहा है। चलो भाई, कब ये सरकार सुधरेगी पता नहीं। अब सब निराश होके हताश होके सीईटी के पीछे पड़े हुए हैं बस, ये अब सीईटी करना है हमें। अब सीईटी कब करवाएगी, कब होना है क्या पता, कोई सिलेबस इनका फिक्स नहीं है, कुछ भी फिक्स नहीं कर रखा। मांगे रोज़ उठाते रहो पर इनके ऊपर कोई असर नहीं है। खा पी के आराम से सोते हैं, हैं? बच्चे सड़कों पर रुल रहे हैं। इवन लड़कियां भी, मैंने कल देखा था, अभी लड़कियां भी बहुत सारी जो है वो वहाँ पे जाके बैठी हुई है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।